नमस्कार दोस्तों, welcome to market क्या लगता है। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे निफ्टी और बैंक निफ्टी का ईओडी सेटअप क्या है और साथ में डिस्कस करेंगे इंट्राडे में कौन से लेवल के ऊपर बुलिश और किस लेवल के नीचे बेरिश देखना चाहिए। और आज ब्रेथ प्लस Relative Strength यानी आरएस पे भी हम लोग बात करेंगे, देखेंगे कौन सा सेक्टर बेस्ड ऑन आरएस और ब्रेथ बजिंग सेक्टर है और कौन सा आउट परफॉर्म कर रहा है, ये सब पे बात करेंगे। और साथ में एक स्टॉक डिस्कस करने वाले हैं जो कि ऑटो, अ, सेक्टर का और एफएनओ ग्रुप का है। सो आप लास्ट तक वीडियो में बने रहिए ताकि आपको ये बेनिफिट आप स्टॉक का और सेक्टर एनालिसिस का आप उठा सके। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं निफ्टी से। निफ्टी आज 79 पॉइंट पॉजिटिव क्लोज दिया और बैंक निफ्टी 183 पॉइंट पॉजिटिव क्लोज दिया। तो देखते हैं ईओडी सेटअप में क्या कुछ चेंज हुआ है। तो ये निफ्टी का डेली चार्ट है जो कि 0.1%। अब आप देखो, कल जब डिस्कस कर रहे थे तो कॉलम ऑफ ओ में टर्न हुआ था और आपको याद होगा तो कल के वीडियो में हम बोले थे कि करेंटली प्राइस जो है एंकर पॉइंट सपोर्ट के नजदीक है, तो पॉसिबल ये एक सपोर्ट जोन जरूर है, बिकॉज एंकर पॉइंट के ऊपर जब प्राइस ट्रेड हो रहा है तो वो एंकर पॉइंट सपोर्ट का काम करेगा और एंकर पॉइंट के नीचे अगर ट्रेड हो रहा है प्राइस तो एंकर पॉइंट रेजिस्टेंस का काम करेगा। और वहीं से प्राइस आज मूव हुआ और करेंटली जो है, जो डबल टॉप बाई का जो वैल्यू था 19,812 के ऊपर अगर जाता है तो पॉसिबल ये एक डबल टॉप बाई जो कि 812 के ऊपर क्लोजिंग नहीं दिया है। अब अगर कल इसके ऊपर क्लोज देता है तो यहां से एक पॉसिबल मूव जो कि 20,031 जो है वो आपको दिख सकता है शॉर्ट टर्म में। अब अगर यहां अगर आप अफोर्डेबल की बात करें तो डबल बॉटम सेल जो कि 19,700 जो है वो आपका रिस्क रिवार्ड के हिसाब से रिस्क है। अपसाइड 20,000 यानी ऑलमोस्ट यहां से दो सौ, अ, दो सौ पॉइंट का आपका वन इज टू टू का करंट सिनेरियो में ये ईओडी सेटअप में। तो करेंटली चार्ट सेटअप जो है बुलिश है ईओडी का। अब इंट्राडे का अगर हम निफ्टी का सबसे पहले हम बात करते हैं कि सेटअप क्या टर्न हुआ है, तो इंट्राडे में सेटअप बुलिश टर्न हो गया है और जो लेवल जो है कल के लिए आपको देखना चाहिए, अगर 19,860 के ऊपर अगर सस्टेन होता है तो पॉसिबल मूव आपको मिल सकता है 19,920 तक का। और डाउन साइड अगर 19,750 के नीचे अगर सस्टेन होता है तो पॉसिबल मूव 660 तक आपको मिल सकता है।
तो ईओडी और इंट्राडे सेटअप दोनों बुलिश है। अब टीओआई के चार्ट के हिसाब से क्या इंडिकेट कर रहा है, तो निफ्टी का ये टीओआई चार्ट है, मॉर्निंग में ये अप, उसके बाद फिर से एक फॉल और अभी जो है लास्ट में इसने बुलिश इंडिकेट किया है। तो दोस्तों तीनों जो है निफ्टी टीओआई चार्ट, ईओडी सेटअप और इंट्राडे तीनों बुलिश तो जरूर इंडिकेट कर रहा है। अब कल जब भी मार्केट ओपन होता है और 9:15 में, उसके बाद आप टीओआई चार्ट प्लॉट करो, अगर अपर बैंड को इसने ब्रेक किया है तो आप बाई साइड यानी अपना कोई भी आप बाई स्ट्रेटजी आप कर सकते हो। अगर इसने लोअर बैंड को ब्रीच करता है तो आप कोई भी सेलिंग स्ट्रेटजी आप कर सकते हो। अब देखते हैं बैंक निफ्टी का ईओडी सेटअप क्या है। तो currently bank Nifty column of O में है। आज आ, अभी ये column of O turn into column of X में होगा, तो सीआर वैल्यू जो आपको दिख रहा है 44,443, इसके ऊपर अगर जाता है तो पॉसिबल यानी क्लोज होता है तो ये कॉलम ऑफ टर्न हो जाएगा। करेंटली मूविंग एवरेज इंडिकेट कर रहा है कि ये क्लियर साइडवेज मूव है, तो बहुत बड़ा कुछ भी इधर नहीं है। लेकिन ब्रेथ जो कि कल एनालिसिस किए थे, ब्रेथ सपोर्ट कर रहा है, यानी फ्रेश सेल के लिए सपोर्ट नहीं कर रहा है, पोजिशनल सेल के लिए, फ्रेश पोजिशनल सेल के लिए। तो थोड़ा कूल ऑफ होने दो आप ब्रेथ को, अगर फ्रेश सेल अगर लेना है। लेकिन ये जरूर है अगर यहां से अगर कोई बुलिश पैटर्न मिलता है बैंक निफ्टी में, बिकॉज ब्रेथ जो है एक्सट्रीम जोन में है, और अगर कोई बुलिश पैटर्न मिलता है तो ये एक आ, बहुत बढ़िया अपॉर्चुनिटी रहता है जो कि बाई साइड के लिए, और ये बहुत कम बार ऐसा मिलता है। अब बैंक निफ्टी इंट्राडे की बात करें तो इंट्राडे में चार्ट सेटअप बुलिश हो गया है, और जो कल के जो लेवल की 44,000 अगर 625 के ऊपर अगर सस्टेन होता है तो पॉसिबल एक बुलिश अपसाइड मूव आपको मिल सकता है, और डाउन साइड अगर 44,444 के नीचे अगर सस्टेन होता है तो 348, 44,348 और 190 तक आपको दिख सकता है। अब ओआई चार्ट के हिसाब से क्या इंडिकेट कर रहा है, तो सबसे पहले हम ओपन इंटरेस्ट का चार्ट देखते हैं। तो यस 19,700 का पुट ओआई अभी भी बिल्ट है, यानी ये 19,700 एक बेस का काम करेगा, सपोर्ट का काम करेगा। और करेंटली जो 19,800 का जो था आपका कॉल का, वहां से टर्न होके 19,800 से टर्न होकर आपका 20,000 में हो गया। तो अब जो रेंज जो है 19,700 और 20,000 का बीच का रेंज हो गया, 300 पॉइंट का रेंज हो गया। तो पॉसिबल एक अपसाइड जरूर मूव, यानी हर एंगल से सपोर्ट तो कर रहा है। अब देखते हैं ऑल एसेट क्लास क्या इंडिकेट करे। ऑल एसेट क्लास यहां पे आपका यस कॉलम ऑफ एक्स में, बाकी सब कॉलम ऑफ ओ इंडिकेट क्या करता है, ये जरूर ही आउट अंडर परफॉर्मेंस। तो जब under performance other asset class करा है, अब ये है Relative Strength चार्ट यानी RS chart gold upon Nifty 50। तो गोल्ड अपॉन निफ्टी 50 का मतलब क्या हुआ कि gold is under performing against Nifty 50 भी, क्यों? बिकॉज कॉलम ऑफ ओ में है और डी स्मार्ट लाइन के नीचे है।
Again bond upon Nifty 50, तो निफ्टी 50 के अगेंस्ट बॉन्ड क्या अंडर परफॉर्म कर रहा है? तो हाँ, यहाँ पे एक तो कॉलम ऑफ ओ में भी है और डीएस स्मार्ट लाइन के नीचे है, तो अंडर परफॉर्मेंस कर रहा है। तो ये Ratio चार्ट यानी आरएस चार्ट हुआ। वैसे ही यूएसडी आईएनआर अपॉन निफ्टी 50 अगर हम बात करें तो करंटली कॉलम ऑफ ओ में है, अंडर परफॉर्मेंस ये इंडिकेट कर रहा है। हाँ जरूर डी स्मार्ट के जरूर ऊपर में है, लेकिन अंडर परफॉर्मेंस प्राइस पे यहाँ पे Ratio पे दिख रहा है। तो जब अगर अदर एसेट क्लास अगर अंडर परफॉर्म कर रहा है तो जनरली इक्विटी आउट परफॉर्म करता है, जो कि ये दिख रहा है। अब इक्विटी अगर आउट परफॉर्म यहां से अदर एसेट क्लास अगर कंटिन्यू अंडर परफॉर्मेंस स्टार्ट रखता है तो पॉसिबल यहां से इक्विटी और आउट परफॉर्म करे। अब देखते हैं ब्रेथ क्या इंडिकेट कर रहा है। तो हम ब्रेथ में यानी आप आर जोन में जाकर और ब्रेथ स्कैनर रन किए और वहां पे मैंने क्या किया कि शो एज चार्ट किया। ये ब्रेथ क्यों इंपॉर्टेंट है? Because यहां से समझ में आता है कि मोस्ट ऑफ द, अभी ब्रेथ इंडिकेट एक्स परसेंट क्या इंडिकेट कर रहा है कि most of the stocks are participating, because column अगर ये लॉन्ग कॉलम जैसे आपको शो एज चार्ट अगर हम करते हैं, यहाँ पे आप देखो ऑटो इंडेक्स 80% ये एक्स परसेंट ब्रेथ इंडिकेट करेगी। इसका मतलब क्या है कि जिस ऑटो, ऑटो जो ग्रुप है ऑटो इंडेक्स, उसके 80% of stocks are in column of X. इसका मतलब क्या है कि most of the stocks are participating in the rally, isn't it? वैसे ही अब जो भी अगर लॉन्ग टॉल बार अगर आपको ये दिख रहा है, यहाँ पे आप देखो ये एक Definedge एब्रेसिव एंड लुब्रिकेंट्स वाला जो है, यहाँ पे एक आउट परफॉर्मेंस दिख रहा है जो कि बजिंग सेक्टर हो सकता है। डिफेंस यहाँ पे बजिंग सेक्टर है, 100% ब्रेथ है। अब आप बोलेंगे 100% ब्रेथ है तो क्या एंट्री लेना चाहिए? आपको हो सकता है ये कूल ऑफ हो। सी जब 100% ब्रेथ है तो ये एक आपको समझ में तो आ गया कि most of the stocks are participate, isn't it? अब अगर पार्टिसिपेट कर रहा है और अगर ये रैली को कंटिन्यू अगर करना है तो हो सकता है कि थोड़ा कूल ऑफ हो एक दो दिन, जो कि प्राइस रिट्रेसमेंट हो सकता है थोड़ा, या टाइम रिट्रेसमेंट हो सकता है, तो उसमें थोड़ा स्टॉक जो है रिट्रेसमेंट कॉलम ऑफ ओ में आएगा और उसके बाद फिर से फॉलो थ्रू देगा। तो आपके लिए बजिंग सेक्टर जैसे ऑटो था वैसे डिफेंस हो गया। अब डिफेंस अगर बजिंग सेक्टर में है तो उसके स्टॉक में जहां पे ब्रेकआउट अगर आता है, जो कि डबल टॉप बाई या स्विंग ब्रेकआउट या कोई भी अगर, तो आप ये स्टॉक को आपको ध्यान में रखना चाहिए। वैसे ही आप और लॉन्ग टॉल बार देखो, आप Definedge फुटवेयर जो है वो है आपका, Definedge माइनिंग, माइनिंग तो मैंने काफी दिन से ये बोला और ये अभी भी 87% पे खड़ा है। उसके बाद टायर जो है वो 100% पे है, फिनेंशियल सर्विस भी है और मोबिलिटी इंडेक्स, ये छोटे-छोटे जो ग्रुप है जो कि काफी ट्रांसपोर्ट एंड लॉजिस्टिक्स, इसको आप ध्यान में रख सकते हो। रियल्टी इंडेक्स ऑलरेडी है। तो ये जितने भी ग्रुप है जिसमें लॉन्ग टॉल बार है, ये आपके लिए एक सेक्टर हो गया, बजिंग सेक्टर। तो ऑटो और कौन सा आपका डिफेंस, अगर इसमें अगर हम देखें तो डिफेंस आपके लिए बजिंग सेक्टर है। अब अगर मुझे अगर जानना है कि ऑटो और डिफेंस का कौन सा स्टॉक आउट परफॉर्म कर सकता है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे मैट्रिक्स में जाएँगे और अल्टीमेट यहाँ multi time frame ultimate matrix और डिफेंस मैंने कर दिया, Definedge डिफेंस, या आप एक काम करो इंडिया डिफेंस आप रन कर लो, इंडिया डिफेंस और स्कैन। यहाँ पे जो पारस है ये आउट परफॉर्म कर रहा है। अब अगर डिफेंस अगर आउट परफॉर्म करेगा तो पॉसिबल पारस जो है आपके रडार पे रहना चाहिए। अब पारस का चार्ट आप ओपन करो तो यहाँ पे डबल टॉप बाई ऑलरेडी आ गया है, तो ये आपके लिए रडार पे होगा। वैसे ही ये आपका एमटीआर टेक्नोलॉजी, ये आपको रडार पे बुलिश एबीसीबी फॉर्मेशन हुआ है। तो ये स्टॉक जो बीईएल हुआ, मासडॉक हुआ, एच, ये जो स्टॉक सब है आउट परफॉर्म कर रहा है मल्टी टाइम फ्रेम पे, डिफेंस बजिंग सेक्टर में है, तो इसके कोई भी अगर फॉलो थ्रू आता है तो ये एक इंटरेस्टिंग। तो इस तरह से आप सेक्टर और स्टॉक आप सेलेक्ट कर सकते हो। वैसे ही अगर हम ऑटो का देखें, ऑटो इंडेक्स और स्कैन कर दिए तो मल्टी टाइम फ्रेम में हम स्कैन कर रहे हैं कि जितने भी स्टॉक हैं ऑटो ग्रुप के, उसमें कौन सा स्टॉक जो कि एवरी बॉक्स वैल्यू, तो एवरी बॉक्स वैल्यू यानी 0.25% is a short term, 1% medium term और 2% 3% जो है लॉन्ग टर्म के लिए। तो टीवीएस मोटर, मारुति और बजाज ऑटो, ये तीनों पे आपको नजर रखना है। अब ये तीनों पे जो स्टॉक है हीरो मोटो, ये, ये सब आउट परफॉर्मर रहता है। तो टीवीएस मोटर में अगर कोई स्विंग ब्रेकआउट या बुलिश ब्रेकआउट आता है, मारुति में या बजाज ऑटो में विथ अफोर्डेबल अगर है तो आपको नजर रखना है, पॉसिबल ये मूव आपको मिल सकता है। और हाँ दोस्तों, ये जो ब्रेथ और आरएस पे जो बात की है, और या हर एक वीडियो में हम बात करते रहते हैं कि कैसे आपको बेस्ड ऑन ब्रेथ और आरएस स्टॉक सिलेक्ट करना है या कैसे आपको रीड करना है। अगर आपको और डिटेल में और आपको और चाहते हो कि जानकारी हो तो 28 अक्टूबर को जो 2 डेज का ट्रेनिंग प्रोग्राम है जिसमें मैं और प्रशांत सर दोनों लेने वाले हैं। तो अगर आपने रजिस्टर नहीं किया है तो जाके रजिस्टर कीजिए, अगर आपको लगता है कि हाँ कि और ब्रेथ और आरएस के बारे में और जानकारी चाहिए। और अगर आप Definedge Securities में आपका DEMAT अकाउंट है तो आपको अप टू 40% आपको उधर डिस्काउंट मिल जाएगा। तो अब देखते हैं आज वन स्टॉक आज डिस्कस करेंगे। जैसे मैंने बोला था ऑटो का, तो आप ऑटो में बजाज ऑटो आया था, आपको याद होगा कि बजाज ऑटो और ऑटो आउट परफॉर्म कर रहा था, बजाज ऑटो भी वन ऑफ आउट परफॉर्मर है। और जो करंट प्राइस पैटर्न जो फॉर्मेशन हुआ है, तो शॉर्ट टर्म में आप देखो ये एक ट्रिपल टॉप जो कि one of strongest pattern, 100% pole, उसका फॉलो थ्रू मिला है, one of the strongest pattern plus bullish ABC. तो यहाँ पे 0.25% पे क्लस्टर ऑफ पैटर्न है और इसको अगर आप अपसाइड काउंट अगर आप देखो तो 5280 और 5468 है। पैटर्न जो फेलियर लेवल है बिलो 5048 आपका पैटर्न फेलियर लेवल है। 1% के चार्ट पे भी आउट परफॉर्मर है और 3% के भी चार्ट पे आउट परफॉर्मर है। तो 0.25% पे मैंने शॉर्ट टर्म में लिया और यहाँ पे जब एंकर कॉलम हुआ उसके बाद प्राइस कंसोलिडेशन हुआ और उसके बाद ब्रेकआउट हुआ। अगर ये ब्रेकआउट कंटिन्यू, अगर ट्रेंड कंटिन्यू रहता है तो पॉसिबल जो अपसाइड मूव जो मैंने दिखाया ये 5468 और 5280 आपको दिख सकता है। तो इस तरह से आप इस पे आप नजर रखिए और पैटर्न फेलियर लेवल 50 बिलो 5048 पे आप ध्यान। होप आपको ये वीडियो पसंद आ रहा होगा। तो प्लीज अगर आपको लग रहा है कि आपको इस वीडियो से बेनिफिट हो रहा है तो आप दूसरे को बेनिफिट जरूर पहुंचाइए। और आप बेनिफिट कैसे पहुंचा सकते हो? जब आप वीडियो शेयर करते हैं अपने दोस्तों के बीच, आप जिस अगर ग्रुप में है उसमें आप जाके शेयर कीजिए वीडियो। और हाँ, लाइक जरूर कीजिए और कमेंट जरूर। कल फिर मिलते हैं। Thank you so much.